हेलो, नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों का जो रिजल्ट आ गया है उसमें आपके अच्छे नंबर भी आए होंगे। तो देखिए, अब आगे की जो प्रोसेस होता है आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया, कब आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया होने वाली है, क्या कितनी डेट को आपकी काउंसलिंग होने वाली है और डॉक्यूमेंट वहाँ पे आपके लिए क्या क्या चाहेंगे, तो इस वीडियो के माध्यम से सारी चीज़ें आप लोगों की क्लियर कर दी जाएगी। तो वीडियो को शुरू से एंड तक आपको देखना है, बिल्कुल समझ में आ जाएगी। और हाँ, BSTC से संबंधित जो भी आपकी इंपॉर्टेंट जानकारी होती है वो इस चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाती है। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना है। तो चलते हैं अपने सबसे पहले डॉक्यूमेंटों के बारे में देख लेते हैं। देखिए, BSTC rajasthan bstc 2023, देखिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंटों की आवश्यकता कौन कौन से की होती है। एक तो आपके पास टेंथ और ट्वेल्थ की दोनों मार्कशीट होनी चाहिए, आधार कार्ड आप लोगों के पास होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र आप लोगों के पास होना चाहिए और ईडब्ल्यूएस भी आप लोगों के पास होना चाहिए, जो जनरल वाले होते हैं उनके लिए जो, ठीक है। एक आप लोगों के लिए जो पासपोर्ट साइज फोटो और सिग्नेचर और मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ आप लोगों के पास अवेलेबल होनी चाहिए भाई, ठीक है। यहाँ तो आपके समझ में होगी। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो आपका रिजल्ट आया है उसकी आप लोगों के पास कॉपी ज़रूर होनी चाहिए, फोटो कॉपी। जो आप लोगों का रिजल्ट आया है उसकी फोटो कॉपी आपके पास ज़रूर से ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर प्रूफ मांगते हैं कि भाई ये है या नहीं है भाई, ठीक है। और ये बात हो गई। और आप सभी ये मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा इसकी जो एग्ज़ाम डेट है ना, मतलब काउंसलिंग जो डेट है, तो देखिए एग्ज़ाम से कम से कम आठ से पाँच से या सात से या मतलब एक सप्ताह के भीतर भीतर, मतलब छः और सात तारीख के मध्य में आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया की डेट जो आरंभ कर दी जाएगी। तो बिल्कुल ये चीज़ आप निसंकोच रहें, निष्फिक्र रहें। तो छः सात तारीख से आपकी ये प्रक्रिया चालू हो जाएगी भाई, ठीक है। और जो भी आपकी जानकारी रहेगी, जो भी नोटिफिकेशन होगा वो हम आपको देते रहेंगे। बस आप लोगों को बने रहना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना है। और हाँ, जिन बच्चों के साथ ऐसा हुआ है कि देखो काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन बेचारों के साथ धोखा हुआ है, तीन तीन नंबर आए हैं उनके जो, ठीक है, दो सौ में से तीन नंबर आए हैं, तो उनके लिए कुछ विकल्प निकाल रहे हैं कि रीचेकिंग हो या री एवेल्यूएशन हो, कुछ भी कराएं, लेकिन शायद उनके लिए कुछ बेटर करने की चेष्टा करते हैं जो, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो आप लोग जो, जिससे कि बच्चों का समाधान भी हो सके, ठीक है। तो thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।